तो जब भी आव उपनी रिल्स वीडियो को एडिट करते हो तो आप क्या करते हो उसमें ट्रांसिशन डाल देते हो उसमें इफेक डाल देते हो और स्लो मोशन डालना है तो आप स्लो मोशन कर देते हो और वीडियो को कर देते हो पोस्ट यही सभी करते हैं नॉर्मल में भी यह करता हूं पर यदि आप उपनी वीडियो के अंदर केमरा मॉमेंट डाल दो तो आपकी वीडियो कुछ इस तरीके से दिखेगी तो इस केमरा मॉमेंट को आप काफी जगे यूज कर सकते हो जैसे अगर आप डांस वीडियो बनाते हो तो उसमें आपके यूज आए आएगा इदि आप आउट्डोर में वीडियो को शूट करते हो तो उसमें भी आप यूज कर सकते हो वह इदि आप नॉर्मल एसे वीडियो वीडियो को रीकोर्ट कर रहे हैं500 स्वुआ यहीं लिपसिंग वाली वीडियो गना रहे हो तो यह से आप फ्रेस्ट लुड होगे तो आपका क्याम करेंitude मुद होगा तो उसमें भी आप इसको कर सकते हैं तो किसट्रैकरस अपनी वीडियो के अंदर camera moment डाल सकते हो आज मैं आपको पूरा process बताना वाला हूँ तो वीडियो को last तक देखना इसकी बिल्कुल इमत करना और एक बात और इस वीडियो के अंदर मैंने आपको दो तरीके बताएं पहले तरीका है वो तरीका है मतलब एकदम सिंपल तरीका है एक किलिक करोगा आप उसमें हो जाएगा और इदिया आपके पहला वाला तरीका काम नहीं करता है तो आप सेकंड वाले तरीके को यूच कर सकते हो इस तरीकी के camera moment को डालने के लिए तो चलो बि VPN की भी जुरुत पड़ेगी तो VPN आपको इस अभी उच कर सकते हो यहां पर मैं super VPN यूच कर रहा हूं और VPN को आप connect कर लेना उसके बाद आप CapeCut app को open कर लेना तो यहां पर मैंने VPN already connect कर रखा है उसके बाद यहां पर आपको करना क्या है new project पे क्लिक करना हो यहां पर आपको वीडियो को मैं यहां से split कर लूँआ और इधर वाला पार्ट में को नहीं चाहिए तो मैं इसको delete कर देता हूं और यह वीडियो को मैं 20 सेकंड तक ही चलाता हूं बस ठीक है और split कर देता हूं और जो फालतू पार्ट इधर delete कर देता हूं ओके अब यहां पर आपको करना है कि आपको वीडियो पर से tap करना है tap करने के बाद इधर की तरव scroll करना हो यहां पर आपको एक option दिखेगा lock on का इस पर आप simply click कर देना जहां से भी आपको यह effect लगाना है तो आपको करना है lock on वाले option पर click करना है click करने के बाद यहां पर आपको को मूव करोगे जिदर भी मूव करोगे और यह केमरा मुवमेंट डालता जाएगा और बोडी का भी वही है जैसे जैसे आप बोडी जिदर मूव करोगे उद्धा की तरब यह डाल देगा और हैंड का भी वही है तो simply यहां पर करूँआ कि आप फेस वाले पर क्लिक कर दूआ और यह ओटोमेटिक यह फेस को डिड़क कर लेगा और उसके बाद आपको स्टार्ट पर क्लिक कर देना है और थोड़ा सा वेट करना है क्योंकि यह वीडियो आपकी जनरेट करेगा तो चलो हम थोड़ा सा वेट करते हैं उसके पर आप देख सकते हो इसने एक क्लिक में जो वीडियो है वो केमरा मुवमेंट में मतलब बना दिये जैसे जैसे ये फेस को मूव कर रहा है जिदर बोडी मूव कर रहा है वेसे वेसे केमरा भी मूव हो रहा है यहां पर हमने कुछ भी मेनत नहीं करी है तो अगर आपके पास भी कोई camera में नहीं है कोई shooting वाला नहीं है तो आपकी वीडियो को shoot कर सकते हो और अपनी video को एक दम professionally बना सकते हो तो अग्य तो यह तो हो गया, इसको आपको simply export पर click करना है और इस video का आपको export कर दिना है तो यह तो हो गया first वाला तरीका, जो मैं आपको second वाला तरीका बनाता हो, अगर आपके ये वाला तरीका काम नहीं करता है, तो आप second वाले तरीके को manually भी कर सकते हो, simple तरीका है, तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर हम new project पे जाएंगे और यहाँ पर हम एक video को select कर लिएंगे, अब यहाँ पर मैं दूसरी video को लेता हूं, तो यहाँ पर मैंने video को import कर लिया है, अब यहाँ पर एक बात का दियान देना, जब आप video को record करोगे तो record करते time, आप केमरे से थोड़ा दूर की तरफ खड़े रेना थाकि आपकी वीडियो के अंदर केमरा मूओमेंट साई एंट से ड़िक डाल पाए जहां तक आपकी वीडियो होगी, वहां तक इसको आपको कर देना है, और इस्प्लिट करके मैं यह जो फाल्टू पाट है, इसको मैं डिल्ट कर देता हूँ मैं ल suspect करना कि यहां पे आपको इसे वीडियो पर क्लिक करना क्लिक करने के बाद यहां पर क्य Кी फ्रेम देना है और यहां पर जिसे यह ओ सेंटर में ठीक है अब आपको होगो यहाँ पूपर की तरह पर वो फेस से वो सो नीचे की तरह है तापको वीडियो में जो face है वो O के center में ही रहे उसके आगे बढ़ाएंगे आगे बढ़ाने के बाद यहां पर इसको face पर वापत ले आएंगे तो आपको O को face पर ले आना है हर key frame पर थोड़ा थोड़ा आगे बढ़ाना वीडियो को और face पर ले जाना तो आपको इसको अराम-अराम से कर लेना है तो यहां पर चलो इसको मैं कर लेता हूं fast forward कर देता हूं मैं वीडियो को थोड़ा तो यहां पर मैंने camera moment जो है वो के center में लगा दिये अब यहां पर आप देखना वीडियो को हम चलाते हैं तो आप देख सकते हो यहां पर जो हमने camera moment लगा दिया है जैसे जैसे यहां पर यह लड़की मूब कर रहे है और face को मूब कर रहे है वैसे वैसे जो camera है वो भी मूब कर रहा है मतलब यहां लग रहा है कि camera मूब हो रहा है पर हमने यहां पर इसमें editing कर रखिए आपके आपय आपको करना क्या है यहां पर i oldu कर देता हूँ और यहां पर जीस सब्सकर चुकि ऐसे बन चुकी तो आप दोनों तरीके को को इस्तेमाल कर सकते हो पहले तरीका वह इसलिए था क्योंकि पहले की तरीका आपको यूज में आता है मतलब के नहीं कर तरीकि को कर सकते हो काफी सिपल है तो आई होप आपको वीडियो पसंद आयोगी वीडियो पसंद आयता है लाइक कर देना और चानल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब कर देना तो चलो मिलता है बना आप नैस्ट वीडियो में